जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालाजी सरकार। दोस्तों, आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अपनी मनचाही नौकरी पाना चाहते हैं, पर किसी कारणवश वो लंबे समय से प्रयास कर रहे हैं, उनको उनकी मनचाही नौकरी नहीं मिल रही है। और ज़्यादातर लोग सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, पर उन्हें वह सरकारी नौकरी नहीं मिल पा रही है। तो दोस्तों, अपनी नौकरी के लिए अगर आप लोग प्रतिदिन एक छोटा सा विशेष उपाय कर लेते हैं पाँच से दस मिनट देकर, तो आप विश्वास मानिए, आप जिस तरीके की नौकरी पाना चाहते हैं, अपनी मनचाही नौकरी, आप किसी भी प्रकार की सरकारी नौकरी भी अगर पाना चाहते हैं, अगर आपने इस उपाय को पूरे मन और पूरे विश्वास से कर लिया, निरंतर एक मन में भाव रखते हुए, तो आप विश्वास मानिए आपकी वह नौकरी पक्की है। कुछ ही महीनों में आपकी वह नौकरी लग जाएगी, पर उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उपाय पर विश्वास करना होगा, भगवान शिव पर विश्वास कर, विश्वास करना होगा, बालाजी पर विश्वास करना होगा। तो करना क्या है दोस्तों, उपाय को थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, यह उपाय कोई भी व्यक्ति कर सकता है जिसकी नौकरी नहीं लग रही हो, जिसको नौकरी में जो है सफलता पानी हो, सरकारी नौकरी, मनचाही नौकरी, कैसी भी नौकरी में आपको सफलता पानी हो, तो आप इस उपाय को ज़रूर करें। करने क्या है दोस्तों, आपको प्रतिदिन प्रातःकाल सुबह सुबह स्नान कर कर स्वच्छ होकर ही इस उपाय को करना है। अपने घर से एक लोटा शुद्ध जल तैयार करना है, ठीक है। एक लोटा जल अपने लोटे में भर लीजिए। भरने के बाद एक बेलपत्र का प्रतिदिन आप सोच लो कि भाई एक बेलपत्र आपको कहाँ से लेकर आनी है, ठीक है। अगर आपको बेलपत्र नहीं भी मिलती है तो भाई एक लोटा जल तो आपको लेकर जाना ही जाना है, ठीक है। और हो सके तो भाई एक बेलपत्र अपने साथ में रख लेना। रखने के बाद आपको क्या करना है कि शिव जी के मंदिर जाना है। आपके आसपास जो भी शिव जी का मंदिर हो, शिव जी के मंदिर जाना है, ठीक है। शिव जी के मंदिर जाने के बाद शिव जी के मंदिर के अंदर प्रवेश करना है। सबसे पहले जाकर शिव जी की शिवलिंग के ऊपर एक लोटा जल समर्पित करना है। एक धारा से पूरा मन का भाव रखते हुए, अपने मन का विश्वास रखते हुए पूरा एक लोटा जल जो है शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है, ठीक है। समर्पित करने के बाद जो आप अपने साथ एक बेलपत्री लेकर आए हैं, इस बेलपत्री को आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। कहाँ पर? शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है, अपने मन के भाव को रखते हुए, आपकी सरकारी नौकरी का मन ही मन में स्मरण करते हुए कि भगवान शिव हम आपके ही सहारे हैं, हमारी ये नौकरी है, हम इस नौकरी को करना चाहते हैं, हम अपनी तरफ से पूरे प्रयास, पूरी मेहनत कर रहे हैं, बस आपका आशीर्वाद चाहिए। ऐसा आपका मन का भाव होना चाहिए और ऐसे ही मन के भाव को रखते हुए आपको उस बेलपत्री को शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। समर्पित करने के बाद जो भी जल आपने शिवलिंग पर चढ़ाया हुआ है, उस जल को थोड़ा सा जो है आपको शिवलिंग की जलधारी के नीचे अपना हाथ हथेली स्पर्श करनी है और थोड़ा सा जल लेकर आप, आपको उस जल का आचमन कर लेना है, भगवान शिव का उससे आपको आशीर्वाद प्राप्त हो जाएगा। और उसी लोटे में थोड़ा सा जल झेल कर भी लाएं, उस जल को आपको अपने घर में जाकर छींचना है ताकि आपके घर में सकारात्मकता रहे, भगवान शिव का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। अब दोस्तों, जो व्यक्ति बेलपत्र लेकर नहीं गए होंगे वो लोग क्या करें, शिव जी की शिवलिंग पर चढ़ी हुई एक बेलपत्र उठा लें, अपने एक लोटे जल से थोड़ा सा उस बेलपत्र को धो लें, ठीक है, थोड़ा से जल से धो लें उस बेलपत्र को और एक लोटा जल समर्पित करने के बाद उसी बेलपत्र को वापस शिवलिंग पर अपना भाव रखते हुए चढ़ा दें। इसी क्रिया को आपको जो है प्रतिदिन एक समय पर दोहराना है, ठीक है। आपको इस उपाय को जो है प्रतिदिन करना है, किसी भी दिन छोड़ना नहीं है। बस अपना मन का भाव रखिएगा, भगवान शिव पर विश्वास विश्वास रखिएगा। रोज़ सुबह प्रातःकाल इस उपाय को करके देखिए, कुछ महीने रुकिए, अपनी तरफ से पूरी मेहनत कीजिए। आप जिस की चीज़ की तैयारी कर रहे हैं आप उस चीज़ की तैयारी कीजिए और विश्वास मानिए कि आपकी नौकरी कुछ ही महीनों में लग जाएगी अगर आपने इस उपाय को मन से किया, अपनी मेहनत पर अटल रहे तो। कोई भी आपको समस्या आती है इस उपाय करने में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालाजी सरकार, जय bageshwar महादेव।